दोस्तो नमस्कार फायर सेप्टी पाट साला में आपका स्वागत है दोस्तो आज हम बात करेंगे नेशनल बिल्डिंग कोड टर्मिनोलोजी के बारे में दोस्तों नेशनल बिल्डिंग कोड के हिसाफ से जो भी बिल्डिंग भारत के अंदर बनेंगे हमारे देश के अंदर ज कानून बना है दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं नेस्नल बिल्डिंग कोड टर्मिनलोजी के बारे में मतलब नेस्नल बिल्डिंग कोड कि इसाफ से जो भूवन बनेगा उसमें क्या क्या टर्म कंडिशन लागु होगा दोस्तों सबसे सबसे पहले हम आते हैं step by step तो सबसे पहले कौन से नहीं हम लागू होता है जैसे assistant evolution का मतलब है कोई भी नेशनल बिल्डिंग कोड के हिसाब से भवन बनेगा emergency के दोरान भवन को खाली करने के लिए ताकि कोई भी emergency में भवन के अंदर फस न जाए उसको सुरच्छा देने के लिए उपाय और असिष्ट करने के लिए सुरच्छित अस्थान तक पहुचने के लिए guideline लागू होता है उसको हम बोलते हैं assist evaluation ठीक है दोस्तों कि आगे चलते हैं दोस्तों ? जैसे भवन अलग-अलग प्रकार के बनते है तो उसमें भवन के अंदर अलग-अलग भागों का नाम होता है इसके बारें भी आपको जाना बहुत जरूरी है तो एक नाम हैट्रिम आप सोच रहे होंगे कि अट्रिम कि इसको बोलते तो सुन भवन के अंदर एक बहुत बड़ा छेत्र जो कई मंजीलों को बीच में स्पेस होता है कई मंजीलों के बीच में स्पेस होता है जिसमें दो मंजील या दो मंजील से अधिक छेत्र जिसके ऊपर छत हो जैसे सापिंग माल के बीच में। दोस्तों आप कभी Bienoa में गए होंगे मॉल होता है आप में गेट से कभी मॉल के अंदर गए हैं वे कि देखेंगे बीच बीच में बहुत बड़ा स्पेस है उसमें ठंदा रहता है एसी चलता हुआ है तो फ्रोर से जादा जो होता है चाहे मॉल हो चाहे कोई होटल हो या कहीं हस्पिटल हो जो उस टाइप की बीच में स्पेस बनता है जहां पर रिसेप्शन टाइप का बहुत बड़ा स्पेस बनता है जहां पर लोग पबलिक बैठते हैं चारों तरफ सर्विसेज के लिए बिल्डिंग मनाई जाते चाहिए रूम सर्विसेज के लिए या फिर कोई डुकाने हो जैसे आपका मॉल के अंदर अजू बीच वाला इस्पेस होता है लेकिन उसके उपर च्छत होता है उस एरिया को हम बोलते हैं एक्ट्रिम दोस्तों स्वचलित आग का पता लगाने और अलाम सिस्टम कोई भी भवन जब बनता है नेशनल बिल्डिंग कोड के हिसाब से उसके अंदर आटोमेटिक फायर डिडेक्शन अंद अलाम सिस्टम लगता है भवन के अंदर आग लगने पर तुरन धुआ गर्मी को आटोमेटिक आग का पता लगाना और अलाम बजाकर सुचित करना और इमर्जंसी की स्थिती में किसी भी व्यक्ति द्वारा मेनवर काल पॉइंट द्वारा अलाम को आपरेट करना इसमें पीए सिस्टम और टूवे कमनिकेशन सिस्टम लागू है तोस्तों नेशनल बिल्डिंग कोड के हिसाब से जो भी बिल्डिंग बनता है उसके अंदर आटोमेटिक फार अलाम सिस्टम भी लगता है जो कंट्रोल में इमर्जंसी रिस्पॉंस टीम है मलब जो फायर मैन वगरा जो इमर्जंसी के लिए तुरंत रिस्पॉंस करेगा भावन के अंदर तो उसको कैसे पता चलेगा कहा पर क्या लग गया तो वहां उस बिल्डिंग के अंदर अटोमेटिक फार अलाम सिस्टम लगा होता है और कहीं भी बिल्डिंग के अंदर उसके जो डिडेक्टर लगे होते हैं हर बिल्डिंग के कोनी कोनी में और मेन फारलाम पैनल से कनेक्ट होता है तो बिल्डिंग अंद जाता है उसको सेंस करता है और फायर अलारम बजता है जिससे बिल्डिंग के रहने वाले लोगों को पता चल जाता है कि अभी कोई emergency हुई है emergency के दोरान two-way communication के लिए control room से और जहां पर आग बुझा रहा है उस व्यक्ति से बात करने के लिए बिल्डिंग के अंदर फायर अलारम के साथ ही two-way communication system का भी डिजाइन होता है जैसे manual call point होता है कि emergency के दोरान mcp को दबा करके हम अलारम एक्टिवेट कर सकते हैं auto call point मलब जैसे फायर लाम डिडेक्टर हो गया उसी पॉइंट पे manual call point के पास देखेंगे एक two-way communication system जिसको talk back system बोलते हैं वो भी control room से जुड़ा होना चाहिए दोस्तों और public announcement system जैसे emergency के दोरान आपको public को सुचित भी तो करना है कि आप बिल्डिंग से अभी भवन के अंदर emergency हुई है आप बिल्डिंग से से फेरिया में सीडियों के द्वारा चले जाए उनको guideline देने के लिए उसको बोलते हैं public announcement system यह system लगा होना चाहिए दोस्तों आगे चलते हैं दोस्तों building अब मेटर के building क्या है building के बारे में हम बात करेंगे एक structure जो किसी भी उद्देश के लिए बनाया गया हो एक ऐसी structure दो किसी भी उद्देश के लिए बनाया गया हो चाहे उसमें इंसान रहता हो या ना रहता हो जीस भवन में foundation दिवारे फ्लोर चत चीमनी बिल्डिंग service प्लेटफार्म बरामदा बालकनी और कोई इमारत के भाग हो कुछ स्थाई जैसे तंबू तिरपाल जैसा कोई temporary को ढूश मतलब दोस्तों वर आल कोई भी बिल्डिंग जो पर्मान इंट जो पर्मानेंट्टी इस्ट्रक्चर जो बनता है जिसके चाहे किसी भी परपस से बने उसके अंदर चाहे इंसान रहता हो या ना रहता हो चाहे वो किसी स्टॉर के लिए पनाता हो चाहिए कोई की लिए परपस से बनता वह एक बिर्डिंग है यहां पर fosses ऐसों बांवानें पर मनता है सो यह प्रप्रपा देख अब दोस्तों मes बिल्डिंग की वर्टिकल दूरी जमीन के इस्तर से भवन के छत तक तै किया गया अंतिम रहने योग जिसका च्छत पक्का हो तथा धलान वाले च्छत की वह बिंदू जो बाहर दिवाल से लगा हो जो जो बिल्डिंग जो लास्ट आर सिस्ट वाला जो च्छत होता है वहां तक जमीनी इस तर से विल्डिंग के लास्ट जो आरसेसी वाला च्छत होता है उसको लेबल को हाइट में हम नापेंगे कि जमीनी लेबल से जो लास्ट फ्लोर वाला है उसकी दूरी डिस्टेंस कितनी है वो बिल्डिंग के हाइट मानी जाएगी जहां नीचे से दिवाल जाया है अब अब तक दिवाल नाष्ट है उसको हाइट में लिया जाएगा दोस्तों यह बिल्डिंग के उचाए इस हिसाब से ना पा जाता है अब आगे चलते हैं दोस्तों के कमबस्टेबल मेटरियल दहन सील सामगरी भवन के जब निर्माड होता है तो उसके अंदर बहुत सारे ऐसा सामगरी लगता है बिल्डिंग में उपयोग होने वाला वह जोलन सिल्परदार जो जलता है बिल्डिंग के अंदर बिल्डिंग आर सी सी के बनते हैं कई जगा लोहे के बनते हैं तो उसमें आग नहीं लगते हैं बहुत कम लगते हैं लेकिन बहुत सारे मेटरियल उसके अंदर लकड़ी वूड कि लगाना से गृब फिरेब से लगाना है कौन सी खतरे के का समान मार्ग भावन के अंदर का वह भाग जिसको पार करने की आवसक्ता होती है वहां से लेकर वह दूरी जहां पर दो अलग अलग दिशा में मार्ग होता है उसको हम बोलते हैं और इस सब्सक्राइब करते हैं यहां से जो Heart देख नसक्ता है कि नियम कानौन दिया है कि कौम सी भावन में जादा जादा कितना डिस्टेंस होना चाहिए यह नहीं कि बहुत दूर आप बना दिये बीच में कोई है तो इसको हम बोलते हैं कौमन पाथा ट्रबेल उसके बाद वहां दरवाजे से निकलते हैं वहां दो दिशाओं में फायर एकजिट है दो दिशा लीजिए निस हैं जियां से दो रास्ताजा को सोचते हैं कि हमकी फटी छे उसिह नजभी नजडिक होता है उथर से हीह आप जाते हैं तो ऑफिस दर भबैठे आप से वह दूरी जहां पर आप आप जाकर सोचते हैं कि इधर जाय है उसी पॉइंट पे आप देखेंगे इवक्रेशन प्लानल लगा होता है तो इस डिस्टेंस को इस दूरी को बोलते कॉमवन पाथा ठ्रवेल ठीक है दोस्तों को में आगे चलते हैं दोस्तों कवरेड एरिया इरिया क्या होता है दोस्तों covered area का मतलब है जितने area में भवन बना है प्लिंथ लेबल तक सिर्फ वही covered area होता है भवन के campus के अंदर building के प्लिंथ लेबल के बाहर वह area जिसके अंदर building के services की बहुत सारे चीजे लगी होती है वह सामिल नहीं होता दोस्तों इसका मतलब यह है कि covered area उसी को बोला जाएगा जैसे कोई building बना है वह मालब यह सोगज में building बना है एक farmhouse है आपका खेत है farmhouse है या कोई भी building जिसमें आप नोकरी करते हैं तो देखेंगे दोस्तों वह जो boundary होगा boundary के बीच में बहुत सारे green area होगा security room होगी अलग अलग जगें पर swimming pool होगा तो वह covered area में नहीं आता वह site plot में आता है covered area मतलब जो प्लिंथ लेबल जो building का कोई भी building height जो बनी है proper building उसका जो हम बोलते हैं covered area ठीक है दोस्तों यह चीद्ध ध्यान रहें आपको building के प्लिंथ लेबल के बाहर वह area खुले स्थानों में निमलेखी छेत्र covered area में सामिल नहीं है यह चीद्ध ध्यान दें कौन-कौन सा च्छेत्र सामिल नहीं है अब बिल्डिंग बना है उसको खुले area में मलब जो site plot है आपकी property है आपके building हो गया लेकिन उसके बाहर भी तो आपकी property है जो पार्क है यह उसकी हम बात कर रही है तो उसमें क्या-क्या सामिल नहीं है पहला ए है उद्ध्यान कुएं और कुएं की संगना चाहे नर्सरी water pool swimming pool जो बिल्डिंग से बाहर होते हैं पेड चारो तरफ मंच टैंक फबारा बेंक चबुत्रा जो भी building के बाहर अक्सर अफिस में या किसी building के बाहर देखे होंगे पुएं होते हैं नर्सरी, water pool, swimming pool होते हैं, कोई मंच हो गया, tank 12 हो गया, यह सब चीजें जो है वो इसमें सामिल नहीं है, B में आता है drainage, पुलिया, नाली, catch pit, गली, pit, gutter, यह सब भी covered area में सामिल नहीं है, C, परिसर की दिवार, gate, बिना मंजिल का बरामदा, आप बाहर देखेंगे, जो side float होता है, परिसर की दिवार, जैसे बाहर की जो दिवार है, वो covered area में नहीं आएगा, गेट कवरडे अरिया में नहीं आएगा बिना मंझिल का बरामदा जिसे कोई ऐसा बरामदा बहार with time बना रहें जो इसके ऊपर कोई और मंझिल नहीं है आएगा थेक मिन्य स्लाइड स्विंग खुली शिणिया रेम चज्जा और इसी तरह के छेत्र जो है मैंने बताया था दी चोकीदार का बूथ पंप हाउस देखेंगा बहुत सारे पंप हाउस बाहर ही होते हैं चोकीदार का बूथ पंप हाउस कच्रास साप्ट इलेक्ट्रिक के के बीन या सब इस्टेशन ऐसे सिवाएं जो ऐसे सिवाएं के लिए बनाएगे अन्य भावन ठीक है दोस्तों यह कवर्ड एरिया में नहीं कि दोस्तों दोस्तों बात करते हैं बहुत कंपार के पूछा जाता है यह यह तो डाओन पूंकमर सिस्टम भावन के अंदर आग मुझाने के लिए एक ऐसा सिस्टम ट्रिक्स किया गया होता है जिसमें बिल्ड़िंग के निचले हिस्से से लेकर बिल्डिंग के छट तक एक पाइप लाइन का अरेंजमेंट होता है देख रहें आप इस भावन के अंदर बिल्डिंग के नीचे से लेका च्छत तक पाइप लाइन का अरेंजमेंट है रेट कलर का आपको दिख रहा होगा जिसका साइज 100 mm से कम नहीं होना चाहिए मतलब इसका जो साइज है कम से कम 100 mm का होना चाहिए और वह पाइप लाइन बिल्डिंग के छत पर मना वाटर टैंग से जुड़ा रहना चाहिए उस पाइप लाइन में हर एक फ्लोर लेबल पर आग पुझाने के लिए आउटलेट की व्यूस्था होती है पाइप लाइन में प्रेसर पनाने के लिए छट पर एक पंप की विवस्था होती है पाइप लाइन के नीचे ले हिस्से ग्राउंड भोड़ पर फायर सर्विस अप्लाइसेंस की विवस्था होती है जिससे जबुरत पढ़ने पर फायर विगाट की गाड़ी से कनेट करके न भी चार फ्लोर की पांच फ्लोर के हस्पीटल होते हैं, आप diap oike Crisp currently rency, मार्कत टैप का आप कोई म 있어요 आप होता हैven मौल जैसा मेप बिल्डिंग होता है तो आप देखो दोस्तों की बेश्मेंट नहीं होता है कहीं आप tv न होता है तो वहां पर क्या होता है कैंसे ँच चहती अपर यहां पर देखेंगे कर अब अब तब आग लगा जाएगी तो उसके लिए आउट्रिट đang बेवस्था होती है जहां पर होज पाइप करते हैं और आग को बुझाते हैं माल यह चार फ्लोर की बिल्डिंग है तो वहां पर आउटलेट की बेवस्था होती है देखें होंगे आप तो क्या होता है कि जैसे यह कहीं आग लग गई तो जो ओभर है टेंक होता है टेरिस पर एक पंप लगा होता है वह क्या करता है पानी उसको प्रेशर को मिंटेन करेगा जिसे आग बुझाने के लिए जाड़ा प्रेशर की ज़वरत है वैसे इस टेंडिंग प्रेशर तो उसके अंदर रहेगा टेल से जो पानी आएगा टेंक से जो डारेक्ट पाइपलाइन में लेकिन उसको प्रेशर मनाने के लिए पंप होता है और फायर फैटिंग के लिए हर फ्लोर पर आउटलेट दिया होता है तो दोस्तों जवरत पढ़ने पर माल यह उपर का पंप काम नहीं किया या फिर उपर पानी खतम हो गया टेंक का और आग बुझी नहीं जवरत पढ़ देख रहे थे उसके बाद फायर विदेट की गाड़ि आ गई नीचे से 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 कनेक्ट हो गया होज पायटिक के माध्यं से उसके बाद आप फैर फ्लोर अपर से नीचे तक आया है और उनटल पानी की व्युष्था है ऊपर ही पंप लगा हुआ है तो उसी सिस्टम को दाउन वेट राइजर मतलब सिष्टम भावन के अंदर आग बुझाने के ऐसा सिस्टम u 다या होता है जिसमें के नीचले हिस्टि से लेकर एक पाइपलाइन काया में होता है जिसका साइज कम से कम इम चुप रखे और उस पाइपलाइब लएबल पर नाव लेवल पर रिक्स किया गया होता है जिसमें बिल्डिंगे नीचले से लेकर बिल्डिंगे 16 एक पाइप लाइन का अरेंजमेंट होता है जिसका साइज कम से कम सो एमेम से कम नहीं होना चाहिए और उस पाइप लाइन में हर एक फ्लोर लेबल पर आग बुझाने के लिए आउटलेट की बहुस्ता होती है पाइप लाइन हमेशा पानी से चार्ज रहता है जिससे आग लगने पर तुरंद फायर फाइटिंग किया जा सके और पानी सप्लाई के लिए आटोमेटिक पंप चलकर सप्लाई देती रहे पाइप लाइन के निचले हिस्से ग्राउंड फ्लोर पर फायर सर्विस अप्लाईसेंस की ब्योस्ता होती जिससे जवर्वत पढ़ने पर फायर विगेट के गाणियों से कनेक्ट करके नीचे से पानी का प्रेसर भावन के अंदर दिया जा सकते दोस्तों जैसा अगर नॉर पानी से प्रेसर रहता है जो पानी से प्रेसर नहीं रहता है उसको ड्राइजर बोलते हैं तो कहने का मतलब है दोस्तों वेट राइजर जो बड़ी-बड़ी बिल्डिंगे होती है गोवी भवन फैक्टरी तुसके लिए क्या होता है नीचे से उपर तक पाइपलाइन गया मतलब जब नीचे का सिस्टम फेल हो जाएगा तब वो काम करेगा नीचे से फार फैटिंग करने के लिए हर एक फ्लोर पे राइजर में आउटलेट दिया होता है जहां पर पाइप को करनेट करके आग उजा सकते हैं लेकिन नीचे से जो बड़ा सट टैंग होता है उससे प फायप रहीलन का प्रेसर कम होगा और पंप आठीक करेगा और पानी आपको प्रवाइड करेगा ठीक ही दोस्तों तो इस सिस्टम को क्या होता है इसको बोलते हैं वेट राइजर मतलब हम इसां पाणी से बहा हुआ राव राइजर फार फैटिंग हमेसा से पानी भरा हुआ राइजर उसको बोते हैं वेट राइजर ठीक ही दोस्तों अब आगे चलते हैं दोस्तों ड्राइजर अब ड्राइजर मतलब ड्रा-इजर सिस्ट्म भवन के अंदर आग बुझाने के एक ऐसा सिस्टम फिकस किया गया होता है जिसमें बिल्डिंग के निच की बयोस्ता होती है pipeline के निचले हिस्से ग्राउंट फ्लोर पर फायर सर्विस अपलाईसेंस की बयोस्ता होती है pipeline हमेशा पानी से भरा नहीं होता बलकी आग लगने पर फायर बिगेट की गाड़ियों से करनेट करके नीचे से पानी प्रेसर भावन के अंदर तक दिया जाता है दोस्तों यह आपको जाना इसलिए जो रही है कि डाउन गमर किसको कहते हैं वेट राइजर किसको कहते हैं कि आप आगे जब पढ़ेंगे ना तो कौन सी बिल्डिंग में कौन सी कंडिशन में वेट रा और राइज भी विए सपर्ड क हूता है और डाउनकंबर डीजार मनुदосiane है कि उसमने hand थेखुर्ट र सफटलो की ऑपने फ़र्ट पेश्टा ना बेश्मेंट ट कर यहार tela जैसे ही नीचे से क्पलिंग दिया होता है फैयर ब्रिगेट की गाड़ी से कनेक्ट होगी बाहर से जो पोटेबल फाइर बिगेट की गाड़ी आएगी वो कनेक्ट हो जाएगी उसके बाद उस पाइप लाइन के अंदर पानी का प्रेसर अपने द्वारा जो फाइर बिगेट की गाड़ी है वो पानी क्या करता अपना ही पानी उस पाइप लाइन के अं से निकल जाता है उसके बाद आप हर एक फ्लोर पे फार फैटिंग कर सकते हैं तो मतलब वो जो सिस्टम होता है हमेशा खाली रहता है ड्राइब रहता है लेकिन आग लगने के सिच्वेशन में जब कभी ज़वर्ट पड़ता है उस दोवरान उसके अंदर पानी जाता है इसल दोस्तों आगे जलते हैं इमडर्जनशी लाइटिंग एक भावन कोई भी बीवीवस्थ्टा हे उसके अंदर इमर्जनशी लाइटिंग की भी ल definitely होती थी है इमेर्जनशी К का मतलम है नार्मल लाइटिंग फेल हो जाने पर प्रकास के लिए एक व्यवस्था होता जिसका हम उपयोग करते हैं मतलब एक ऐसा सिस्टम एक ऐसा कोई चीज आपके पास बैटिक मलब कोई भी ऐसा टोर्च जलने वाला या फिर कोई ऐसा व्यवस्था होता है कि जब भाई चला गया ता आप उसका स्वनाल करते हैं उसको वोलते हैं इमर्जन शी लाइटिंग ठीक है दोस्तों इंवर्जन्सी लाइटिंग सिस्टम धान भाई इंवर्जन्सी लाइटकीन करते हैं में को जबर सकता है लेकिन दोस्तों करते हैं पूला सिस्टम करते हैं इसका का अर्थ है आपात का लिंग प्रकास की दोस्त था जब कभी लाइट फेल हो जाए इस दोरान बिना बंध हुए किसी बैटरी बेक अपके माध्यमसर लगातार जलता रहे जैसे माल जी आपके भवन है कोई विल्डिंग है लाइट चली गई पुरन दिग्दम से अंधेरा हो अब भाई आप हो आप अपने घर पे इमर्जंसी लाइटिंग रखे आप अपना आपको पता है अंधेरे में इसे गए आप को पता है अलमीरा खोले उसमें से लाइट निकाले और उसका यूज कीजिए लेकिन कोई भवन है कोई मौल है कोई बिल्डिंग है तो हां इसलिए इमर्जंसी लाइटिंग सिस्टम होती है बिल्डिंगों में भौनों में फेक्टरियों में कि लाइट को जाने के बाद भी कोई पावर सप्लाई कट गया या बीच में कोई कोई ट्रिप कर गया बैक अप तो उस दवरान क्या होता है कि लक्स लेबल मिंटेन रहता इतना प्रकाश की बेवस्था रहता है कि रास्ता वगरा सब कुछ क्लियर दिखता है आपको कहां जाना है कहां नहीं जाना है हर वक्त वह एक लाइट की बेवस्था होती है उसको बोलते है इमर्जंसी लाइटिंग सिस्टम वह बैटरी बेकप के द्वारा जुड़ा होता है कुछ ठीक है दोस्तों आगे चलते हम दोस्तों इसकेप लाइटिंग अब इसकेप लाइटिंग का अर्थ सुनिए दोस्तों इसकेप क्या होता है इसकेप लाइटिंग अपात काल इस्थिती में इसकेप रूट मतलब इसकेप रूट भवन के अंदर से पलायान करने वाल मार को दिखाता है मुख्य प्रकास बंद होने पर इमर्जन्सी इसकेप रूट के लाइट चलती रहती है जिससे इमारत के से ब्यक्ति बाहर निकल सके अब इसकेप लाइटिंग इमर्जन्सी लाइटिंग मतलब देखो दोस्तों एक ही चीज देखाए यह चीज़ान है इमर् वह चेप लाइटिंग भी कहना उचित होगा क्योंकि वह एकजित वाले रूट पर इसकेप मतलब बिल्डिंग को जिस रूट से लोग भागते हैं सेफ हैरिया में उस रूट को बोलते हैं इसकेप मतलब की आप समर रहे हैं तो उसमें जो लाइटिंग शिष्टम लगा होत तो लाइटिंग जलता रहता है उसकी बेवस्था बिल्डिंग के अंदर होना चाहिए दोस्तों कि इवाकेशन लिप्ट मतलब बचाने वाला लिप्ट बचाने वाला लिप्ट आपकाल इस्थिति में के दवरान खुद से निकलने के लिए लिप्ट का इस्तमाल किया जाता है है तो इमर्जन्सी के दो लाण आप उसलिप्ट का इस्तमाल करके को दोस्तों ऑस व्जित का मतलब क्या होता है दोस्तों एकड़ित का मतलब भावन के बहर निकले वाला वह मार्क जो भावन से बाहर से फेर्या सिकलता है और तो बाहर निकलने वाली शिडियां या एक्जिट रेम जैसे कोई भी भवन दोस्तों उसका एक्जिट का मतलब होता है एक्जिट के ऐसा डिजाइन होता है कि पड़ा चला टेरिस से आप किसी फ्लोर से आप आए अंदर वो श्टेर के से आओ चले गए बेस्मेंट में तो उस के रूट है कोई रैंप है कोई स्टेर के से एक्जिट वाला कारिडोर है तो उसमें क्या-क्या नियम कानून होना चाहिए उसकी भी मतलब आपको आगे चलके पता चलेगा दोस्तों ठीक है दोस्तों अब फायर बेरियर क्या होता है अब एकची धान रखना बेरियर का मतलब आग को रोकने वाला बेरियर जैसे भावन में आग लगने पर आग को रोकने के लिए कोई दिवार या फायर कार्टन परदा आग को रोकने वाला दरवाजा फायर डोर वह सभी मार्क जिससे एक कंपार्टमेंट से दूसरे कंपार्टमेंट में आग को फैलने से रु अग जलता है खारा मनता है गैस टाइपलाइन है तो उदर खतरा जादा है और उसके बाहर पब्लीक एरिया है या फिर और कोई एरिया है तो भवन कई प्रकार के होते उस भवन के अंदर कई प्रकार के चैलेंजेज होते हैं कोई फ्रकार के लिए फैर बेरियर का यूज होता है जो उधर आग लग जाए तो वह आग पड़ा बगल वाले बिल्डिंग में आओ उस बगल वाले कमरे में ना फैले इसलिए उस आग को रोकने के लिए जो दिवाल है जो दरवाजा है जो रास्ता है उस रास्ते में बंद करने के लिए एक फायर बेरियर का मतलब यह हो गया कि ऐसा मेटरियल से दिवाल बना होता है जो आग के टंपरेचर में जले ना और वह आग आगे जाए ना दरवाजा ऐसा मेटरियल के बना होता है कि आग लगने पर वह दरवाजा भी ना जले और वह आग आगे तक पहले ना कोई बी केबल जिसे कोई एरिया है साफ्ट है उसके बीच में इसको सील भी किया जाता है ऐसे जाए जब आगे तक न जाए यह एशा कर्टन जो जो आग को रोक सके ठीक है तो उसको बोलते हैं फायर एक लिएर ठेक है दोस्तों फायर कंपार्टमेंट क्या होता है का मतलब बिल्डिंग के अंदर अब एक चीज अब ध्यांदना दोस्तों कि यह जो बेरियर होता है इसका fire barrier and fire compartment में बहुत ज़्यादा नहीं है, आप इसको ध्यान से समझेंगे, तो समझ में आ जाएगा, fire barrier का क्या मतलब है और fire compartment का क्या मतलब है, ठीक है दोस्तों, fire compartment मतलब building के अंदर अलग-अलग छेतर को zone में बाटा जाता है, उसका एक एरिया होता है जिसको हम जोन में बाटा जाता है हर एक बिल्डिंग का एक हजाट के उपर डिपेंड करता है उस हिसाब से उस जोन को विभाजित किया जाता है एक जोन में से दूसरे जोन में आग ना फैले इसलिए एक भवन के अंदर वह कंपार्टमेंट जो चार उसे हम फायर कमपार्टमेंट करेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंग बागने का इसी बिल्डिंग के डिजाइन होती है फायर बेरियर जो मैंने आपको पहले बताया था उसी मलब एक फायर प्रूब मेटरियल से उसको सील किया जाता है कि उस कमपार्टमेंट में जो आग लग गया उसको एक जोन में होता है यह दूसरा जोन है उसी हिसाफ से जो काल है पहली कमपार्टमेंट में आग लगा तो आगे नहीं जाएगा कोई सीलिंग एच्छत है कहीं भी ऐसा स्पेस नहीं मिलेगा कोई दरबाजा है या पर कोई साफ्ट है सब कुछ फायर प्रूफ मैटरियल से सील होगा ठीक है दोस्तों अगर कोई खुला स्थान है तो पर वाटर कर्टन या फायर कर्टन के व्यूस्ता रहेगा कि जो आग है और धुआ है एक कुछ कॉमपार्टमेंट से और उसको बोलते और और फायर कम्पार्टमेंट जब आगे बीदिंग के बारे में पढ़ेंगे तो बहुत कुछ जनकारी होना क्या था होना चिए कितने स्क्वाइर फीट में फायर कमपाटमेंट होता है साड़ा कुर्फ नौलिज मिलेगा फायर डॉर एंड एसे डॉर एसे मली फायर डॉर एन्ड चाहिए ऑग को रोखने के लिए फायर डॉर ऐसंबली में लगा दरवाजा फ्रेम हार्डवयर अन्हें असेसरी जो दरौजे के स लगा है वह नीचे ऐसे मेट्रियल का बना होना चाहिए कि आग और धुआ उस दर्वाजे को पार करके दूसरे कंपार्टमें में ना जाए तो दोस्तों मान यह एक अग लग गया तो अब उस वहां तो नहीं लगा दोगे तो उस मलब वहां पे दरवाजा लगाते हैं दरवाजा मलब फायर डोर एंड फायर डोर असेंबली का मतलब यह जो दरवाजा हो दोस्तों इसमें बहुत सारे असेसरी जिसका एक फायर आग से मतलब है अब मैं बतादू किया मतलब है फायर डोर का मतलब यह हमेशा बंड रहना चीए लिकिन बंड रहना चीए कि आग लगने पर धूगा या फिर आग जो धर टरवाजे से उस पर ना जय थीकर दोस्तों और खोलने के लिए क्या होती होता है यहां पर पैनिक बार लगाता है मतलब आप इस पैनिक बार को दबाऊगे पुश करोगे तो दर्वाजा खुल जाएगा और जैसे आप चले जाओगे बंद हो जाएगा तो इसमें डोर क्लोजर पैनिक बार और यह फाइर नबग मैट्र trianiam कर भुपाइब क्दों सफिंग tocar एक स्मोंध लगा होता है ताकि दोनत की अपर दंवाजे से सब्सक्राइब और लगा होता है अनकी थिखा दिखाई जहें कि घुंब क्योटर और लागता है ठीके दोस्तों, फायर एक्जिट भवन के अंदर इमर्जंसी के दोड़ान एक ऐसा रास्ता जो सीधा सेफ है एरिया में जाता है, किसी भी प्रकार का कोई और रोधक नहीं होना चाहिए, आग लगने पर उस रास्ते में आग और धुआ उस रास्ते में नहीं जाए ऐसा ब्य में जिए भवन के अंदर इमर्जंसी के दोडान एक ऐसा रास्ता प्याद्स एफ है रीया में जाता है, जो तु को यह धाई किवाओं बीजाइन होती लेकिन उसके बीम इसी उसे और सीधा परह करद दर जाएंगे ऑफ जोड़िए जाएंगे मुझे यहांता होती है वह yea कोड़ के हिसाब से बीडिंगों का उसमें वेंटिलेशन के वेवस्था होना चाहिए हर फ्लोर पे फार डोर लगा होना चाहिए कि फ्लोर के अंदर आग लग गया पराचला वह धुमा शीडियों मा गया और आपको कुछ दिखाई नहीं दे रहा है इमर्जनसी लाइट के वेवस्था होना चाहिए तक फार गड़िट में आपको परपर दिखाई दे रहा है कोई भी समान मेट्रियल सीडियों में रखा या कोई मेट्रियल नहीं होना चाहिए यहाई मरला वह फायर गाइड लाइन के हिसाब से फायर एकजीट का डिजाइन होता है दोस्तों अब फायर फायटिंग साफ्ट क्या होता है दोस्तों यह थोड़ा सा टाइम लगेगा आप इसको समझिए भवन गंदा छेत्रफल के हिसाब से अलग-अलग हिस्से में आग से सुरच् कोई कहीं से कभी स्टेयर के से गए होंगे building रहा तो आप देखे होंगे कि या प्रगल में फैसी होगा आग बुझाने वाला राइजर होगा इस टेयर के पास ही मलब यह वह जो पूरा एरिया है साफ्ट जो है फायर प्रूफ मेटरियल से बना होता है मलब उस एरिया में जैसे किसी फ्लोर पर आग लग गई तो वह आग इस एरिया में ना है उसके लिए सब कुस हुआ होता जिसमें क्या क्या होता है दोस्तों अप इस फायर शाफ्ट में देख सकते हैं कि इस पे मलब उस फायर साप्ट केных प्रेसर जो है hona चाहिए प्लश्ट पेरिया में आएगा इधर का हवा बाहाओ उधरी होगा इसलिए फायर साफट में क्या-क्या होता है ये वुक्त के सामने फैर होता है कि आप भागते टाइम जब जेसे दरवाजा स्समार्ड ऐसा से अर्व कर डिजाइन से बाँर क्योंat u से बाँ सब्सक्राइब कर दोब्हागा रिअरिप्र कोरे नहीं सब्सक्राइब कर दोबी ठीके दोस्तों उससे लगा हुआ लिप्ट हो गया है 쉬 भाग गये फ्लोर पर से लेकिन बहुत लोग लिप्ट के अंदर उस टाइम ट्रवेल कर रहे होते हैं उनको मालूम नहीं रहता है इसलिए लिप्ट का भी एरिया फायर शार्ट में ही बनाया जाता है ताकि आग लगने पर वह जो 120 मिनट तक रोक के रहता है दो घंटे तक आग रहता है आपको देखे होंगे बिल्डिंग में ही है लेकिन फ्लोर होता है वह फ्लोर क्या होता है उसके बीच में दर्वाजा होना चाहिए और दिवाल होना चाहिए ताकि उधर का जो भी आग लगने पर वह गर्मी धुआ आग इस एरिया मनाए तो पूरा आप इस प में होते हैं इसमें इपले सारे कुछ होते हैं है घर KP अब दीवाल कि से कूल ऊर्जा बिल्डिंग अंदर दो दोस्तों चोल्भी मेंट्रियलिज का इस्तामाल होता है करसुर्षण के दोरा सब्राब बनाने के दोरान करने तो उसके अंदर कितना फाद लोड हो कलकुलेट होता है, विल्ड लोड की बिल्ड नियान रहे हैं। ठीक ही, कोई ऐसा खतरनाएं बिल्ड बना रहे हैं। या फिर कोई ओफिस बना रहे हैं। उसिताब मेटरियल का इस्तेमाल करते हैं तो जो इसमें होनेज़ों मेटरियल है उसको हम केलर के मुझे हैं को ठेक हैं कि देंशिटी फ्लोर एरिया और फ्लोर करें दोस्किंदी जो है अई उसके इस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए ऐसकी शेछ लिप्टों का समू जिसमें एक होते हैं वह आग और धुआ के सभी खतरों से बचने के लिए सभी आवस्क्य सुविधाओं के साथ जुड़ा होता है जरुरत पढ़ने पर रिस्क्यू और बचाओ के लिए विभिन मंझिलों पर पहुखने के लिए इस्तमाल किया जाता है जैसे जर्फ यह फाइर लिप्ट के अंदर में आता है उसकी डिजाइन ऐसी होती है दो गंटे तक जो आग लग गिया फ्लौर पे एकसोबीश मिनट तक वह इस एरिया में नहीं आना चीह है अब चुक्छी इ उनका नियम कानून है कि उस में फायर लिप्ट भी होता है जी के दोस्तों तो फायर लिप्ट क्या होता है वो मेनुवल अपरेट होता है नीचे से लेकर उपर उसकी सारा गाइड लिप्ट में लेकर नीचे आएगा और आग बजाने के लिए कोई भी कि समान की जरूरत है किसी भी चीज लिप्ट के द्वारा तीसमें मंजील पर अलग-अलग मंजील पर लेकर जाना है इसलिए उसको सेप्टी परपस से मनाया जाता है उस लिप्ट की डिजाइन ऐसी होती कि उस हेरिया में मतलब आग लगने पर उस हेरिया में कोई भी धूआ अग नढाए और फार मैन जो हैं फार मैंन स्विच देखेऊंगे फार लेफ्ट में स्विच लगा अप देखेंगे उसन पर फार में लिप्ट को अपने सखुद से उपरेट करेगा बाहर का कॉल नहीं लेगा यह नहीं कि बाहर से कोई ग्राउंड दबा दे से कंड प्रोऊ अंदर से कौल लेगा ठीक है दोस्तों कि उसकीश कि मतलब अगनी रोधक मेट्रील की गुड़वत्ता अगनी रोधग मेट्रियल की गुडवत्ता मतलब आग को कितनी देड़ तक रोक सकता है भवन के अंदर आग लगने पर एक सो चालिस से 180 डिग्री सेल्शियत या उससे अधिक तापमान तक कुछ समय आग को रोक कर रखता है जिसका मतलब रेटिंग से होता है कौन सा दिवाल कितने घंटे तक आग को रोक सकता है तो उससाब से कौन से दरवाजा कहां के लिए डिजाइन हो रहा है वह दिवाल कहां के बहुंद में अलग-अलग एरिया होता है किचन के एरिया में अलग कानून होगा बाकी एरिया में ड्राइव आलग दरwałाजे को इलेक्टिकल साफ्त होते तो इसमें जो नदर मैटरियल लगता है उसकी कितनेどर तक कितने अगनी प्रतिरोधक दिवाल जिसका फायर रेटेट दिवाल भवन के अलग-अलग हिस्से के अनुसाद तैक किया गाल जाता है जैसे कीचन की दिवाल इलेक्टिकल रूम की दिवाल बैटरी रूम की दिवाल और कोई इसके अंदर आग लगने फेख़त्रा बना रहा चाहिँ वह खत्रा कितना बड़ा है उसके ताप्मान जनरेट होता है उसको रोखने के लिए कितना समय चाहिए यह सभी बातों को ध्यान देनते हुए दिवाल होता है बिरिक से बनेगा कि अलग अलग आज कल मैट्रियल फायर पूफ मैट्रियल अपना चला इसे मैट्रियल से बना लिए कि सिमेंट आग लगने पर जल गया दिवाल ही गिर गया तो ध्यान में रखते हुए वह कितने उसकी रेटिंग बनते हैं तो उसकी दिवाल जो होती है फायर प्रूफ मैट्रियल होता है उसके अंदर बाइचान अग भी लग जाए तो दो घंटे तक वह आग बाहर ना आए पब्ली के लिए पर आग लगने पर वहां पर इसमेटरियल के इस्तेमाल गया तो उसकी रेटिंग तेह की जाती है जोस्तों से थां तो फायर सब्रेशन दोस्तों क्या होता है फायर सब्रेशन का मतलब मिब्वाजन करना मतलब एक परीशर के अंदर दो फ्लेट है और दोनों के बीच में जो दूरी होता है जिसको हम मीटर में नापते हैं वो दूरी को फायर विभाजन करें या फार सपरेशन पर विल्ड एक कंपार्टमेंट हो गया जैसे दोस्तो आह एक खेत हो गया के दूसरा खेत हो गया ओप में बीच में एक रोड हो गया ठीक है दोस्तो अब एक खेत में आग लग गयी तो दूसरे खेत में भी लग सकती हैं लेकिन रोड जीतना लगा एक भी सिम आग लगीए तो दूसरे खेत मैं लगने की है कि गुणाई सकम रहे गी तो उस चौड़ाओह स दूरी को हम मीटर में नापते हैं से उसी दूरी को हम हमोगते हैं फायर सप्रेशन कितना है 2 मीटर है चार मीटर है तस मिटर है धुल ये चिना दूरी जादा रहे गई उसी प्रकार मीनिंग है बिल्डिंग बहुट है दूसरी बीदिंग के बीच में जो होता है उसको बोलते हैं फार सपरेशन कितनी मीटर में है ठीक है दोस्तों अब हम बात करते हैं सब्सक्राइब और आफ लिए अमद करने वाला आग दमन करने वाला सिस्टम जो कि आग लगने पर कैसा पाइप लाइन द्वारा आग बुझाने वाले पदात का आग के प्रेस्सिस्टम जो गैस त्वारा आपको बुझा जाता है वह फाइपलाइन द्वारा होता है तिक दोस्तों गैस आधारित शिस्टम जो अगनी समन मीडिया के रूप में गैस के आधारित कर गोगता है दोस्तों परिशन के प्लब कोई भी आग बुझाने वाला एक्विपमेंट है उसका एक इंडियन इस्टेंडर बना है हर एक चीज का इंडियन इस्टेंडर नमबर अलग अलग होता है उसका नियम कानून सब अब आगे चलते हैं फ्लोर एरिया रेशियो के हम बारे में बात करें हैं श्लोर एरिया रेशियो मतलब दोश्तों आप एक ध्यान देना थोड़ा से ध्यान दोगे आप समझ होगे कि युथ घे screen vision जो होता है कि अधिया व्लोट जो हता है जीसी हर एक बिल्डिंग कानून होता है कौन सब्लिंग कितना उचाई पर होगा ऐसे आस पास का छेत्र इनला कितना एरिया में होना सचिह इनहीं कि कोई गली में बिल्डिंग मन जाए कंजस्ट स्थंट हो जाया बीच में कोई इना रहाए इक वीट क किजरہ और पर अब हांबे सब्सक्राइब नहीं करता है वे इनले में आगता ऑँ टोटल प्लाड में कितने प्लोर का ठाहिया दोस्तों चाड़ो तरफ के निचे बेस होता है उसको प्लिन ओलते हैं और कितने फ्लोर का बिल्डिंग है और सभी इसमें एक चीप देख सकते हैं कि इसमें देखो एफे आर यहां लिखा एफे आर मतलब होता है फ्लोर एरिया रेशियो ठीके दोस्तों एफ है साई का मतलब होता है फ्लोर इस्पेस इंटेक्स बी सी आर का मतलब होता है बिल्डिंग कवरेट एरिया ठीके दोस्तों यह जो है बिल्डिंग कवरेट एरिया कि है और देखर हो अलगomb है इसमें देख रहे हो जी जीरोपॉइंट टू फाइप में यह जो बना है हम्नेच परशेंट में सरे यहां पर यह पिशुप्शंट है फचिस पर्शंट बिल्डिंग है यहां दो फ्लोर बन गया दोस्तो जग्व हो गया यह 25 यह इसाफ से लगू होता है अब यहां देख रहो दोस्तों चार फ्लोर तो यहां पर देख रहे हैं आप आठ फ्लोर हो गया दो परसेंट हो गया तो यह क्या होता है कि कि हम बात कर रहे हैं टौ पशिस परशोन मां पहसिबल ही नहीं है नहीं थी है 50 परशेंट मदा अब सुके हम बात कर रहे हैं कितने अरिया में anlat 讚 लेडरी भी में बिल्डींग तो 5 इसके बात कर रहे हम rata ryan b καल दो दो फ्लूर बन गया तो आपका 100 पर संट हो गया थीन दे रिंवडरी परसेंट हो हो गया और 4 फ्लोर हो गया थो सो परसेंट हो गया वैसे नीचे देखेंगे अंडे हंडेट परसेंट मलब पूरा कबर एरिया हो तभी 100 परसेंट माना जाएगा तो यह पूरा बिल्डिंग बन गया आगल-बगल एरिया जड़ा भी नहीं चूटा है अब दो डेल फ्लोर बन यहां पर देख सकते हैं इसको बोलते हैं फ्लोर एरिया रेस्यू ठीक है आगे जलते हैं फार एक्जिट हार्डवेर हार्डवेर का क्या मतलब है दोस्तों फार एक्जिट हार्डवेर इमर्जंसी निकास इमर्जंसी निकास यात्रा की दिशा में जहां पर बल लगा कर दरव पड़ना पड़ता है उसको फारेग्जित हाडवेर बोलते ज्ची ध्यान रहे दोस्तों अगर कोई पूछ दें कोई दर्वाजा है इसा चीज है तो फारेग्जित लेकिन आपको को हाथ से धका देना पड़ेगा कोई पैनिक बार रहे सो को दबा करना पड़ा खोलना पड़ेगा उसको पूर्थे फार एक ठील के लिए ठीक है दौस्तों कि आपर हाई राइज बिल्डिंग क्या होता है तो आप है दोस्तों अभी हाँ फोकस करें मरण 15 मेटर या उससे अधिक उचाई को राइज बिल्डिंग बोलते हैं बहुत जो पंदर मीटर की विल्डिंग है या फिर अधिक उचा जो भी विल्डिंग है वह हाई राइस बिल्डिंग में आता है जबाब है अब ध्यान रखना इसको और फ्लोर पर सीधा एक ऐसा रास्ता जो आग और धुवां से सुरच्छित होता है और फायर कंपार्टमेंट के समान होता है जिस दिवारे फायर रेश्टेन 120 मिनिट की रेटिंग की होती है होरीजंटल इक जिट माल का कोई फैक्टरी बहुत लंबा छोड़ा छे फ्लोड़ा त्ट दोस्तूं मलब बील्ड़िंग कवर एड़िया बहूंट बहुत जा रहा है तो क्या होता है तो उसमें क्या में अंदर बैठे कर दरवाजा खोलेंगे वह घो कोके चारीड दोस्तों की रूम होती है। हमारे बगल वाले रूम Great हे या ताप्मान ये उस्कारिडर में नहीं जाएगा वह उस रास्ते में इमर्जेंशी लाइट होगी सब कुछ होगा मतला हमें दर्वाजा खूलना है उस रास्ते में चले और रास्ता सीधा में श्टेर केस में बाहर निकल गया दोस्तों उसको बोलते होरिजेंटल एकजीट ठीक है दोस्तों विट्ट लो भी क्या होता है जैसे कि मैंने बताया भवन के अंदर एक इसा स्थान जहां पर लिफ्ट कार में परिवेश्ट करने के लिए इंतिजार करने या लिट्ट कार में से बाहर निकलते हैं बील्डिंग के अंदर आपको दसवें फ्लोर पर जाना है तो आप जो लिप्ट को इन्तिजार करते हो ना कि लिप्ट आएगी तो हम जाएंगे तो जहां पर खड़ा रहते हैं उस एरिया के देखेंगे बाहर कई लिप्ट होते हैं लेकिन जो जगे होता है जहां पर आप कि अधर के रखना मिलनग उसका फ्रेसर करके रखना थीका दोस्तों बिल्डिंग अंदर आग लगने पर फैन द्वारा भावन के अंदर एकजिट लूट लिप्ट लाभी स्टेर लिप्ट साफ प्रेसर द्वारा किया जाता है ताकि वstart कि उस एरिया में फ्लोर पे लगा आग और धुना प्रेसराईज तिसे दोस्तों बिल्डिंग है Coordinating अंदर क्या होता है कि फायर साफ्ट जिसका बता है सब कुछ फायर फुट सब्सक्राइब ग्राउंड जो यह उख कर एक कमपार्टमेंट होता है साफट के रूप में ठीके दोस्तों जा उपर तक इधर किसी भी फ्लोर पर आग लग गया तो आप क्या करेंगे वे भागेंगे आग उस एरिया से फार फाइटर भी आ रहे हैं तो फार फाराइटर लाते हैं जहां बेब फार साफ्त होता हैं अंदर खालें और तो फारожते हैं सब्सक्राएं और भेली दिवाले आग से जले ना दुमा ऊगरा ना जाय उसको दोस्तों 25 प्रेसर के लिए प्रेस्राइजरोडन सिस्ट्म लगा होता जो पर 2 या चहत प्रेश अंदर फैन लगाता है उपर से फैन चलेगा तो हवा क्या होता है उस जिसे एक्जस्ट फैन होता है वह कीचन से धुमा को निकाल को बाहर फेकता है तो वहां पर उल्टा होता है मतलब बाहर का हवा उसके अंदर प्रेसराइज करता है तो माल यहां इधर से भाग रहे हैं अद दरवाजा खोले तो आगे का प्रेसर पोस्टिव है तो कि फैन से उसके एरिया को पूश्ट अब मैं आपको बता तो फार अलाम से कनेक्ट होता आटोमेटिक जिसे फार आग लगा अटोमेटिक फैन चलने लगा अएरिया प्रेसराइज होगा दरवाजा खोले तो मुझे हवा लगेगा फ्रेस ना आग न धुआ ना गर्मी उसे रिया नहीं जाएगा को इसकी ऐसे ब्योस्था होती है ठीक है दोस्तों इसलिए प्रेसाइशन सिस्टम है आप इस पिक्चर में देख सकते हैं आगे चलते हैं दुस्तों कि रूप में खुका हुआ सब्सका हुआ नहीं कि एक निया मिल ये जुका कितना होना चाहिए दुस्तों जुका मतलब तो पांच परसेंट होना चाहिए मतलब मान के चलिए एक मीटर हाइट से अगर जुकता है तो अब यह हो गया एक मीटर हाइट से जुकता है तो इसका मतलब यह हो गया अब वहां से जुकाव हो गया 10 मीटर पर तो उसको कहेंगे 10 परसेंट वहां से जुकाव आगया कि बीश मीटर कोई भी रहें पैसे आया उत्रा बीश मीटर उसको बोलेंगे पांच मीटर पांच परसेंट तो कोई एक मंजिल से समझ लिजिए वो रहें कितना चक्कर लगा के नीचे उतरेगा तो उसको हम पांच परसेंट कहेंगे ठीके दोस्तों कल्कुलेशन आप कर लेन और रिफ्यूज एरिया क्या होता है दोस्तों रिफ्यूज एरिया एक प्रकार से भवन के अंदर आग लगने पर फसे हुए व्यक्ति के लिए सरण लेने वाला छेत्रें जैसे कोई भी फस गया तो पता चला इस्टेर के में अर्थ लग गई कोई आरिया है जहां में भाग नहीं सका तो एक बीज में रेफ्युजेरिया होता है सरान लेने के लिए वो एक खेत्र बना होता है है हम प्रकार से भवण के अंदर अग लगने फसे हुए व्यक्तियों के लिए वाला छेत्र को कहा जाता है उस खेत्र को अब डीजाइन किया जाता है जहां से बाहर मदद वाला rescue किया जा सके उस छेत्र में आग और धुमा से सुवच्छा रहने रहे जिसके अंदर पानी पीने की बेवस्था और फर्स टेट की बेस्टा तर भार extreme दोस्तों क्या होता है रिफ्यूज एरिया होता है वह भवद में उच्छी हो है को बहुत कुछ बील्डिनग ऐसे होती जो बहुर से सीसे पयक है ठीके दोस्तों ऑओности 10 फ्लोर से उपर की बिल्डिंग है तो आप देखेंगे उसमें 24 मीटर के उपर एक बड़ा सा बरादला टाइप को होगा उसको रिफ्यूजरिया फोटो में देख सकते हैं तो क्या होता है आप उस एरिया आप किसी भी फ्लोर पर फार साथ से लगे हुए रिफ्यूजरिया हो आप नहीं तो आपको क्या करना रिफ्यूजरिया में आ जाना हे लिफ्यूजरिया क्या होता है दोस्तो एक अशे साधुन leicht कि हिसाबसे बना होता है लग ሌंद्र अग लग गया तो फ्लोर के अंदर लग गया तो दो इन गंटे तक जलेगा नहीं उसके बाद आप ही सेरी आम आगे तो इसका दिवाल हो गयरा सब कुछ ऐसे वरता कि बिल्डिंग अंदर आग लग गई है लेकिन दो गंटे तक आप सेफ हो तो गंटे तक उसके बाद बाहरी मदद से मुलब बिल्डिंग के बाहर से कोई सीड़ी द होना चाहिए ऐसा नियम कहा गया है ठीके दोस्तों के त्रवेल डिस्टेंस किसको बोचते हैं त्रवेल डिस्टेंस भवन के अंदर किसी भी स्थान से फायर एक्जिट तक पहुंचने वाले मार्ग ना पा जाता है ठीक है दोस्तों अब यहां पे देख रहे हैं आप कि आप यहां पर हैं यहां से आप भाग रहे हैं तो आप जहां जो बिल्डिंग कोना से लेकर फायर एक जीट तक जो जग दूरी है उसको ट्रविल डिस्टेंस कहते हैं दोस्तों ठीक है दोस्तों यहां उस प्रिक्चर में देख सकते हैं अगर आपको यह अच्छा लगा तो आप हमारे चैनल को लाइक जरू करना है और कमेंट करके जरू बताना दोस्तों धन्यवाद दोस्तों नमस्का दोस्तों